चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। नमस्कार, मैं हूं जितेंद्र सिंह चौहान और आप देख रहे हैं Sagwara live news YouTube channel.
Gujarat Congress के कार्यकारी अध्यक्ष हार्दिक पटेल का जन्मदिन किसान क्रांति सेना के कार्यकर्ताओं एवं ग्राम पंचायत कानपुर जिला उदयपुर के युवाओं ने सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करते हुए 101 पेड़ लगाकर पौधारोपण कर बड़े उत्साह के साथ पहाड़ों में बड़े जोशीले अंदाज से मनाया। उल्लेखनीय है कि गुजरात कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हार्दिक पटेल ग्राम पंचायत कानपुर के युवाओं व किसान क्रांति सेना के कार्यकर्ताओं से विशेष रूप से जुड़े हुए हैं। कार्यक्रम में किसान क्रांति सेना के जनसेवक गेहरी लाल डांगी, पूर्व उप सरपंच तुलसीराम मेनारिया, पूर्व उप सरपंच मदन लाल डांगी, पूर्व उप सरपंच सुरेश कुमार डांगी, वार्ड पंच नारायण शेरावत, समाजसेवी सुरेश जागीरदार, समाजसेवी नरेंद्र पुष्करणा, समाजसेवी रामनारायण पुष्करणा, युवा नेता लाला राम डांगी, रोड़ी लाल सुथार, सुनील सुथार, नारायण लाल डांगी, नोरावाला आदि सैकड़ों की संख्या में युवा व जनप्रतिनिधि उपस्थित थे।
हाँ मदन जी बताइए आज का कार्यक्रम कैसा रहा?
आदरणीय युवा पीढ़ी के आदर्श श्री हार्दिक पटेल जी, कार्यकारी अध्यक्ष गुजरात कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष महोदय का आज हमारे ग्राम पंचायत कानपुर में उनका जन्मदिन बड़े सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में पौधारोपण करते हुए गांव के युवाओं ने बड़े हर्षोल्लास से मनाया। श्री कार्यकारी अध्यक्ष महोदय हार्दिक जी पटेल का हमारे ग्राम पंचायत कानपुर के युवाओं से काफ़ी लगाव है। हार्दिक जी आंदोलनकारी नेता रहे हैं। हमारे ग्राम पंचायत कानपुर के युवा उनसे सदैव जुड़े हुए रहे हैं। चाहे गुजरात का आंदोलन हो, चाहे राजस्थान में जो आंदोलन छेड़ा गया था, उस आंदोलनकारी नेताजी के साथ में हमारे ग्राम पंचायत कानपुर के काफ़ी युवा रहे। इसी लगाव के रहते हार्दिक जी पटेल हमारी ग्राम पंचायत कानपुर के युवा साथियों से जुड़े हुए हैं। इसी सिलसिले में आज उनका गर्म जोशी के साथ जन्मदिन मनाया गया। हम आशा करते हैं उत्तरोत्तर प्रगति के साथ हार्दिक जी काफ़ी प्रगति करें। इसी उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद। मदनलाल डांगी, पूर्व सरपंच, ग्राम पंचायत कानपुर।
आज पहाड़ में मनाने का क्या कार्यक्रम था इतना ऊपर जाकर?
पहाड़ में हरियाली अमावस्या है।
हरित क्रांति को बढ़ावा देने के लिए पौधारोपण भी करना जरूरी था। वहीं हरियाली अमावस का जो एक पावन पर्व है, जिसको राजस्थान में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है, आज काफी युवाओं की मंशा थी कि हार्दिक जी पटेल, जो कि हमारे कार्यकारी अध्यक्ष महोदय हैं, गुजरात कांग्रेस कमेटी के आंदोलनकारी नेता हैं, उनका पहाड़ों में रहते हुए, जैसे महाराणा प्रताप ने पहाड़ों में जंगल में रहते हुए स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी, उसी प्रकार से हम हार्दिक जी को भी एक महाराणा का प्रतिरूप मानते हैं। इसी सिलसिले में पहाड़ों में आज का कार्यक्रम रखा गया। धन्यवाद।
Hardik Patel जिंदाबाद। आज के इस कार्यक्रम पहाड़ पर मनाने का, जंगल में आकर मनाने का ये कार्य था, सोशल डिस्टेंसिंग रखते हुए पेड़ पौधों को बचाना है। आज 101 पौधे लगवाए गए और एक अन्य कार्यक्रम भी और, और आयोजित किया गया था उस समय में। तो दोनों कार्यक्रम साथ में होने की वजह से एक कार्यक्रम को दूर रखना पड़ा और अच्छे से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का आज हमने पेड़ पौधे लगाकर और शांतिपूर्ण तरीके से पेड़ को, एक पेड़ को कार्यकर्ताओं ने गोद लेते हुए इस को मनाया है। और आज की तारीख में हमने जो कार्यक्रम किया उसके लिए सभी जिलों से कार्यकर्ता यहाँ पधारे और हमारे प्रदेश अध्यक्ष हमारे मुरली राम जी गुजर, जिनके निर्देश पर ये कार्यक्रम संपन्न हुआ, उनका भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। उन्होंने तत्काल बोला और जैसे भी व्यवस्था हो पाई हमने कर कर ये कार्यक्रम किया है और हम आगे भी करते रहेंगे। और हमारे कार्यकर्ता मजबूत होंगे, हम मजबूत होंगे, पेड़ पौधे बचेंगे। आज की तारीख में आज जो कोरोना फैल रहा है, पेड़ से ज़्यादा से ज़्यादा अगर पेड़ होंगे तो उसके लिए हमको सबको मेहनत करनी है। धन्यवाद। जय भारत, जय वंदे मातरम।
हार्दिक जी पटेल आंदोलनकारी नेता रहे हैं और आप सदैव उनके साथ में रहे हैं। कार्यकारी अध्यक्ष गुजरात कांग्रेस कमेटी की के अध्यक्ष बने हैं वो, तो आप इस संदर्भ में वर्तमान में राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, तो क्या आप ग्राम पंचायत में कुछ आमूलचूल परिवर्तन की संभावना रखते हैं?
रखते हैं। कोरोना खत्म होते ही हम बात कर कर उनसे और जयपुर उन्होंने मुख्यमंत्री से बात कराकर कानपुर में एक पंचायत में बहुत बड़ी योजना ली जाएगी जिससे गरीबों को लाभ मिले। और हम ये चाहते हैं यहाँ ऐसी सुविधाएं हो, पास में बड़ी होटल बन रही है तो रोजगार मिले, ऐसे हेलीपैड बनवाए, ऐसे इसका कानपुर में कोई और भी उद्योग लगे जो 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 पेड़ पौधों को खराब नहीं करे और लोगों को रोजगार मिले, महिलाओं को रोजगार मिले, जैसे सिलाई केंद्र लगे, ऐसी कोई योजना लाएंगे और उसके अनुसार ही काम करेंगे।
ग्राम पंचायत कानपुर में एक खेल ग्राउंड बनने की अपार संभावनाएं थी। क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष वैभव जी गहलोत भी पधारे थे। क्या आप हार्दिक जी से बात करके पुनः इस संदर्भ में कुछ बात करेंगे?
बात करेंगे। उसमें ये है कि भाई इतना बड़ा ग्राउंड नहीं बने तो कम से कम कानपुर के लिए भी एक स्टेडियम बने, जो कि यहाँ की प्रतिभावान जो जो कबड्डी खेल में जो हमारे यहाँ के युवा नेशनल जाते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा वो मिलेगा, उनको प्रोत्साहन मिलेगा। और मैं यही निवेदन करूंगा और आगे मैं भविष्य में अपने कानपुर विकास के लिए तत्पर हूँ। जब भी मेरी जरूरत पड़ेगी हम तैयार हैं और हमारे सपोर्ट में हार्दिक जी भी तैयार है। धन्यवाद।
स्थानीय स्थानीय एक दो सौ बताएंगे आप नेताजी, आंदोलनकारी रहे हैं कि स्थानीय किसानों ने काफी समग्र रूप से जो अपना रिको है, जो पास में भामाशाह रिको, उस रिको में प्रदूषण के चलते हार्दिक जी पटेल ने एक व्यापक रूप से दोहरा किया था। क्या इस संदर्भ में कुछ अब कुछ आपको सफलता मिलने की संभावना है?
सफलता मिली है। उसके बाद उन्होंने ऊपर लेवल पर भी फ़ोन किया तो वहाँ से जांच जांच टीम बैठी है और अभी जांच उप जैसे उप जिला कलेक्टर के पास अभी वो जांच चल रही है और अपन हाई कोर्ट में भी जाएंगे और अभी हम इसके लिए प्रयासरत हैं और ज़रूरत पड़ी तो मुख्यमंत्री से हमारे स्थानीय विधायक प्रत्याशी विवेक जी कटारा को साथ लेकर हम उनसे भी मिलेंगे, ज़रूरत पड़ी तो जयपुर भी जाएंगे।
Thanks sir.
Suresh ji, आप दो शब्द बोलिए, कैसा रहा आज का कार्यक्रम?
बहुत ही अच्छा था और हार्दिक जी पटेल को तहे दिल से उनके जन्मदिन की हार्दिक बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आप सभी का। इधर सागवाड़ा के बैंकों में लग रही है लंबी लंबी कतारें, सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ रही है धज्जियां।
डूंगरपुर जिले के 108 एम्बुलेंस EMT trainer Tarachand Bhoi ने पोर्टेबल ऑक्सीजन मशीन भूतपूर्व सैनिकों के लिए उपलब्ध करवाकर सराहनीय कार्य किया। कोरोना संक्रमण काल के दौरान अस्थमा, दिल के मरीजों और भी ऑक्सीजन के जरूरतमंद मरीजों के लिए ऑक्सीजन पोर्टेबल मशीन बहुत ही उपयोगी सिद्ध हो रहा है। कर्नल रामानुज शर्मा, अधिकारी प्रभारी ECHS Dungarpur को पोर्टेबल ऑक्सीजन मशीन उपलब्ध कराकर EMT trainer Tarachand Bhoi ने बताया कि करीब 800 भूतपूर्व सैनिकों को इस पोर्टेबल ऑक्सीजन किट से लाभ मिल सकेगा। चार जिलों के भूतपूर्व सैनिकों को इस पोर्टेबल ऑक्सीजन मशीन का फायदा मिलेगा। डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ सहित उदयपुर ग्रामीण क्षेत्र के भूतपूर्व सैनिक व उनके परिजन होंगे इस पोर्टेबल ऑक्सीजन मशीन से लाभान्वित। इस अवसर पर डॉक्टर हेमिनी कलाल, अरविंद शर्मा, मनोज पुरबिया, चंद्रमोनी चौबीसा, जयेश टेलर आदि उपस्थित थे। आइए यह बात करते एमटी ट्रेनर ताराचंद भोई से।
हमारे साथ जुड़े हुए हैं ताराचंद भोई, आइए बात करते हैं।
नमस्ते सर, मैं EMT trainer Tarachand Bhoi, Arvind Sharma ji के मार्गदर्शन पर कर्नल रामानुज शर्मा अधिकारी प्रभारी ईएसआई हॉस्पिटल डूंगरपुर में पोर्टेबल ऑक्सीजन मशीन लगाया, जिसमें कि चार जिले डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर के क्षेत्र के पूर्व सैनिक एवं परिजन को लाभान्वित हो गए। इसके अलावा 800 पूर्व सैनिकों को मिल सकेगा लाभ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
इधर बालाजी धाम बनकोड़ा में Rudra Vahini sang की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक की अध्यक्षता राष्ट्रीय अध्यक्ष योगी Prakash nath महाराज ने की। बैठक में संघ के राष्ट्रीय स्तर पर संगठनात्मक ढांचे को मजबूती प्रदान करने की चर्चा की गई। बैठक में प्रदेश उपाध्यक्ष हितेंद्र सिंह ने Rudra Vahini sang युवा मोर्चा राष्ट्रीय का प्रस्ताव रखा, जिस पर चर्चा कर राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अपनी स्वीकृति प्रदान की, जिस पर राष्ट्रीय महासचिव चंद्रेश भावसार ने युवा मोर्चा राष्ट्रीय कार्यकारिणी की घोषणा की, जो इस प्रकार है। बांसवाड़ा महारावल जगमाल सिंह सिसोदिया को संरक्षक मनोनीत किया गया। अध्यक्ष पद हेतु वीरभद्र सिंह सिसोदिया डूंगरपुर, उपाध्यक्ष संजय खंडेलिया पटना व किशोर सिंह राव उदयपुर, महासचिव हेतु भारत बेंडेवाल उज्जैन व मुकेश मेघवाल उदयपुर, सचिव हेतु दुर्गा प्रसाद वृंदावन, संगठन मंत्री बी आर कुंपावत हिम्मतनगर, सह संगठन मंत्री कार्तिक गोयल इंदौर, कोषाध्यक्ष हरि सिंह राठौर डूंगरपुर, सह कोषाध्यक्ष भंवर सिंह चौहान उदयपुर, प्रवक्ता हेतु महिपाल सिंह डूंगरपुर तथा प्रचारक पद पर नीरज पांडे अयोध्या व मेजर सिंह संगरूर पंजाब को मनोनीत किया गया।
इसी के साथ हमें आज्ञा दीजिए, नमस्कार। शीघ्र नई खबर लेकर हाजिर रहेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना नहीं भूलें। धन्यवाद। देखते रहें Sagwara live news YouTube channel.